नमस्कार, सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूँ भास्कर आनंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, सामुद्रिक विज्ञान का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी फीमेल हथेली, आप महिला जाति का है और आपकी रियल हथेली मेरे सामने विवेचना के लिए आई हुई है। देखिएगा, आपका पहला सवाल है, बी टेक कंप्यूटर साइंस से आपने की है और आप पूछती हैं क्या इसमें मेरी सरकारी नौकरी है या प्राइवेट नौकरी है। यहाँ पे स्पष्ट तरीके से अगर आप देखें तो आपके जो ग्रह हैं, खास करके दो मुख्य ग्रह, यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो आपका बृहस्पति यहाँ पे कहीं ना कहीं शनि को देख रहा है और धीरे-धीरे जो है ये साधारण अवस्था में आ रहे हैं। साथ में देखें तो आपका चंद्रमा जो मन का कारक है, सत्तर परसेंट हमारे जीवन को बदलने की ताकत रखता है, वो बहुत ज़्यादा अनबैलेंस है। तीसरा, जिसको हम भाग्य स्थान भी कहते हैं, नौकरी का मालिक भी कहते हैं, अगर यहाँ पे देखें तो बहुत ज़्यादा फूला हुआ है और यहाँ पे बहुत ज़्यादा नीचे धंसा हुआ है। इसका मतलब ये भी पूरी तरह से नौकरी का ग्रह अनबैलेंस स्थिति में है। तो निश्चित रूप से अभी सरकारी नौकरी के बहुत ज़्यादा योग नहीं दिखाई दे रहे हैं। कुछ परसेंटेज योग इस कारण से है कि देखिएगा, आपकी हथेली का ज़्यादातर मामले में अगर देखा जाए तो जो यहाँ पे जो इसका आकार है ये आयताकार ज़्यादा है और चौकोर किस्म की भी है। साथ में आपकी मस्तिष्क रेखा बहुत शानदार है, तो इस कारण कुछ हद तक न-, सरकारी नौकरी के योग तो हैं लेकिन प्रबल नहीं है। और अभी मैं कहूँ तो प्राइवेट नौकरी के ज़्यादा योग आपके दिखाई दे रहे हैं। आप कह रहे हैं, दूसरा आपने सवाल कहा है, आप अभी बैंक डिफेंस, डिफेंस के ऑफिसर की civil service, UPSC, Gujarat PCS की तैयारी कर रही है, इसमें सफलता मिलेगी या नहीं, अगर मिलेगी तो कब तक? आप एक तैयारी नहीं कर रही हैं, बैंक भी कर रही है, डिफेंस ऑफिसर की भी कर रही है, यूपीएससी की, गुजरात पीसीएस की तैयारी भी कर रही है। अब इन सब में तो एक ही बार सफलता मिलेगी नहीं, कहीं ना कहीं आपका जो लक्ष्य है वो एक तरफ नहीं है, कहीं भी निकल जाओ तो का लग जाओ, शायद इस प्रकार की है। देखिएगा, अच्छी बात है, लेकिन ग्रहों की स्थिति अगर हम देखें, यहाँ पे जो ये आपकी इंडेक्स की फिंगर है और इसके नीचे का जो ये भाग है, इसको हम कहते हैं देवगुरु बृहस्पति। और जब ये खास करके शनि की तरफ देखता है तो ये परिवार को लेके चिंताएँ देता है, खासकर दाम्पत्य जीवन को लेके, परिवार को लेके और कुटुंब को लेके जो चरम सुख का भोग है उसके बीच में ये परिस्थितियाँ खड़ी करता है। और कुछ क्षेत्र इसके अधीन हैं, खास करके शिक्षा का क्षेत्र है, इंजीनियरिंग का क्षेत्र है, चिकित्सा का क्षेत्र है, मैनेजमेंट का क्षेत्र है, वाणिज्य का क्षेत्र है और कानून का क्षेत्र है। इन क्षेत्रों में अगर आप काम करने की सोच रही है या काम कर रही हैं तो चीज़ें मध्यम इस स्थिति में दिखाई दे रही हैं। अगर आप कहीं ना कहीं ये सोचती हैं किसी भी तरह मुझे जो है सरकारी नौकरी की प्राप्ति करनी है, तो इसके लिए आपको जो है अपने बृहस्पति को, अपने चंद्रमा को और अपने शनि के स्थान को और साथ में अपने सूर्य को, इन चीज़ों को मजबूत अवस्था में लाना है, ठीक है ना। और तब जाके आपको जो है एक शानदार राह मिलेगी अपने जीवन काल में। और अभी कोशिश करें जो आपके अंदर बहुत अच्छी योग्यता है, जो काबिलियत है, उसका फ़ायदा उठाना शुरू करें। किसी अच्छे संस्थान में आप प्राइवेट नौकरी ज्वाइन करें और साथ-साथ में आप पढ़ाई को भी अगर करते रहे तो निश्चित रूप से जो है आपको जीवन में सफलता मिलेगी। ग्रहों की स्थिति बदलती है, हाथों की लकीरें बदलती हैं, ठीक है ना, और स्थितियां बन जाती हैं, लेकिन अभी आपको थोड़े से उपाय करने पड़ेंगे और तब तक आप जो है निश्चित रूप से जो है प्राइवेट नौकरी की कोशिश करें, प्राइवेट नौकरी करें और आगे बढ़ें। आप तीसरा सवाल लिखता है, अगर मैं एमटेक या एमबीए की तैयारी करूं तो दोनों में से सबसे ज़्यादा सफलता किस में मिलेगी? यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे एमटेक के लिए ये और ये आपका जो है उतना प्रभावी नहीं है, लेकिन अगर हम व्यापार की दृष्टि से देखें, व्यापार के शिक्षक की दृष्टि से, तो भी इसको मजबूत करना बहुत ज़रूरी है। तो आपका बुद्ध बहुत अच्छा है, तो कहीं ना कहीं आप अगर एमटेक की जगह एमबीए की तैयारी करें तो आपके लिए आपकी हथेली सर्वश्रेष्ठतम बता रही है, बहुत अच्छी बता रही है और इसमें आने वाले समय में बड़ा फायदा भी नज़र आ रहा है।
चौथा आप लिखते हैं, मुझे हमेशा शिक्षा के क्षेत्र में अधिक परिश्रम करना पड़ा, क्या आगे भी इसी तरह का परिश्रम करना पड़ेगा? बिल्कुल करना पड़ेगा। क्यों करना पड़ेगा? क्यों सरलता नहीं है? शिक्षा का क्षेत्र जो है देवगुरु बृहस्पति के अंडर में आता है और आपका जो फोकस होता है, जो मन की स्थिति होती है, वो आपके चंद्रमा आपको दिखाता है। तो यहाँ पे देखिएगा, जब बृहस्पति, देखिए ये देवगुरु जो बृहस्पति है ना, चाहे आपकी जन्म पत्रिका में हो, हस्तरेखा में हो या आपकी कुंडली में हो, ये सबसे महत्वपूर्ण ग्रह है। क्यों? अगर आप अपने पौराणिक शास्त्रों को देखते हैं तो इनमें देवगुरु बृहस्पति को कई चीजों का कारक माना गया है जो हमारे जीवन में सबसे ज्यादा शुभ या बहुत जरूरी है। अगर आपका बृहस्पति इसी प्रकार से साधारण अवस्था में रहता है तो आपके पास चाहे कितनी भी अच्छी नॉलेज हो, चाहे कितना भी अच्छा ज्ञान हो, उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए प्लेटफॉर्म नहीं मिलता है। अगर प्लेटफॉर्म किसी तरह से आपने हासिल कर भी लिया तो उसका यूज आप सही तरह से नहीं कर पाते हैं। ऐसी स्थिति में व्यक्ति का समय पे विवाह नहीं हो पाता है, या विवाह हो गया है तो वैवाहिक जीवन का जो चरम सुख का भोग है उसके बीच में परिस्थितियाँ खड़ी रहती हैं, चिंताएँ रहती हैं, ठीक है ना। ऐसी स्थिति में संतान को लेके भी व्यक्ति के जीवन में चिंताएँ रहती हैं और जो पैतृक संपत्ति होती है उसका जो लाभ मिलना चाहिए उसमें कमी आती है और कहीं ना कहीं धन को लेके भी ये जीवन में संघर्ष की स्थिति को जन्म देता है, ठीक है ना। अब देखिएगा, ऐसे लोगों को समय पर एक शिक्षक नहीं मिलता है, मानी सही दिशा दिखाने वाला व्यक्ति नहीं मिलता है और कहीं ना कहीं जीवन में बड़ा और कड़ा संघर्ष ऐसे लोगों को करना पड़ता है। कभी-कभी ऐसे लोग अपने आप को अकेला महसूस करते हैं अगर आपका गुरु जरा सा भी जो है साधारण अवस्था में आने बैठ जाए। साथ में देखेंगे, अगर हम चंद्रमा की स्थिति देखें तो ऐसा चंद्रमा हमेशा मन को गड़बड़ रखता है, ज़्यादातर स्थिति में मानसिक परेशानी देने की ओर ले जाता है और कई बार व्यक्ति को बहुत ज़्यादा भावुक बना जाता है या इमोशनली व्यक्ति को जो है थोड़ा परेशान करने की को, कोशिश करता है। कभी-कभी व्यक्ति का मन स्थिर नहीं रहता है, अच्छा नहीं रहता है, मनी उच्चाट रहता है, मन और स्थिरता की स्थिति में रहता है, काम यहाँ कर रहे हैं मन कहीं और है या ध्यान नहीं लग रहा है।
ठीक है ना, किसी चीज़ में आप बहुत ज़्यादा जो है स्थिरता नहीं ला पा रहे हैं और इसका प्रभाव आपके स्वास्थ्य पर भी पड़ता है, खास करके आपके डाइजेस्टिव सिस्टम पर। मन सही नहीं होगा तो पेट की दिक्कतें आती हैं और कहीं ना कहीं जो है या तो माँ को लेकर चिंताएं आपको होंगी या माँ को आपको लेकर चिंताएं होंगी। और ऐसे में धीरे धीरे ये ज़्यादा अगर ख़राब होता है तो शरीर का जो हार्मोनल सिस्टम है उस पर ये प्रभाव देता है और नींद आने में ऐसे व्यक्तियों को धीरे धीरे जो है दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। ये आपके ग्रह है, इनको ठीक करना है आपने। और जो आपने पूछा उसके क्षेत्र में, हाँ अभी शिक्षा के क्षेत्र में आपको थोड़ा सा जो है अधिक परिश्रम करना पड़ेगा। अब आप लिखते हैं कि हथेली में चंद्र की क्या स्थिति है, इससे मेरे मन पर क्या प्रभाव पड़ेगा। चंद्र की स्थिति मैंने अभी आपको पूरी डिटेल के साथ बता दी है, ठीक है ना। आप लिखते हैं मंगल है, सूर्य है, शुक्र है, बृहस्पति है, बुध है, चंद्रमा है और शनि है, इनमें से कौन अच्छे परिणाम देंगे और किन पर्वतों से शारीरिक और मानसिक प्रभाव खराब होगा। पहले चलते हैं मंगल पे। मंगल के दो हिस्से होते हैं आपकी हथेली में। ये आपका जो है निम्न मंगल है। निम्न मंगल यहाँ पे अच्छा है तो पराक्रम बहुत अच्छा रखेगा और एनर्जेटिक स्वभाव बनाए रखेगा, लेकिन इसमें जाल दिखाई दे रहा है। इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं जीवन में कंफ्यूजन की स्थिति भी रहेगी। आप ज़्यादातर इसकी वजह से दुविधा में रह सकते हैं और जो आपकी निर्णय लेने की ताकत है उसको थोड़ा ये छीण कर रहा है। समझ में नहीं आ रहा है कि किस तरफ वास्तव में जाना चाहिए और वास्तव में क्या करना चाहिए, ठीक है ना। तो इसके लिए मैं एक दिव्य सूर्य क्रिया आपको दे रहा हूं, उसमें इसका उपाय दूंगा, उसको जरूर करें। साथ में एक प्रकार का मैं प्राणायाम दे रहा हूं जिसको दिव्य योग ध्यान क्रिया कहते हैं। मेडिटेशन है, प्राणायाम है, योगा है। इसको विधिवत तरीके से करें और कम से कम इन दोनों क्रियाओं को चार से छः महीने तक करें तो आपके जीवन में ये बहुत अच्छे परिणाम देंगे। मंगल का दूसरा हिस्सा बड़ा अच्छा है, ये उचित प्रभाव आपके जीवन पर देगा। क्या प्रभाव देगा? एक तो पराक्रम को बहुत अच्छा रखेगा, दूसरा कहीं ना कहीं एनर्जेटिक स्वभाव आपको देगा। कोई भी आपसे मिलेगा वो कंफर्टेबल फील करेगा, ठीक है ना। और जीवन में कैसी भी परिस्थिति हो, परिस्थितियों से हार मानने वाले लोगों में से नहीं होंगे, बल्कि चीज़ें बेहतर स्थिति में आएंगी। दूसरा, आपने सूर्य की स्थिति के बारे में पूछा है। देखिएगा, रिंग फिंगर के नीचे का जो ये हिस्सा है ये आपका सूर्य है।
और वर्तमान में अगर हम देखें तो सूर्य में इस प्रकार की रेखा निकल रही है और एक रेखा इस प्रकार की निकल रही है। तो ये जो कटकटाव की स्थिति आ रखी है, ये बता रहा है आप जीवन काल में कुछ बदलाव करने की कोशिश करेंगे, कार्य क्षेत्र में बदलाव का प्रयास करेंगे। ये रेखा कह रही है कि कहीं ना कहीं आप जीवन काल में लगातार उलझे हुए हैं। सम्मान तो आता है लेकिन साथ साथ में लगता है कि परेशानियां भी आ रही है और ऐसी स्थितियां ये बना रहा है कि मानो आपकी परेशानियां जैसे ख़त्म नहीं हो रही है, आपका तनाव जैसे ख़त्म नहीं हो रहा है, आप परेशानियों से जैसे मुक्ति नहीं ले पा रहे हैं। और ये स्थिति कमावेश पूरे जीवन में तो नहीं, लेकिन अभी साढ़े तीन से चार वर्षों तक इसका प्रभाव निश्चित रूप से रहेगा, इसमें कोई शंका नहीं है। इस चीज़ को ठीक करने के लिए दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूँ, विधि पूर्वक करें, आपको बहुत अच्छा लाभ होगा। इसके नेगेटिव प्रभावों से आप जो है कहीं ना कहीं बच जाएंगे। अब आपने शुक्र के बारे में पूछा है, देखिएगा अंगूठा है और इसके नीचे का जो ये भाग है ये शुक्र का है। अब शुक्र का भाग अगर कहें हम, कला है, सौंदर्य है और सुंदरता है, इन सब चीज़ों के लिए और एक सुखद जीवन जीने के लिए हथेली में इसका पुष्ट होना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है ना। ये बात बहुत अच्छी है कि आपकी हथेली में शुक्र का जो पर्वत है ये उभरा हुआ है, तेजोमय अवस्था में है। आगे चलकर आपके जीवन में ये आपको तेजस्वी बनाएगा। आपका चेहरा, आपकी पर्सनैलिटी भी बहुत सुंदर रहेगी और जो सुंदरता है, जो आकर्षण है, वो हमेशा आपके अंदर बना रहेगा। हर परिस्थिति को झेलने की ताकत भी रखे रहेगी। साथ में अगर हम देखेंगे तो इसकी वजह से आप घूमने फिरने के बड़े शौकीन रहेंगे। तीसरी चीज़ है अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी पर ध्यान देना, अपने को सज संवार कर रखना, ये चीज़ें ज़्यादा रहने वाली हैं। नई चीज़ों के प्रति रुझान रहेगा, चाहे नए प्रकार का फैशन हो, नए प्रकार के कपड़े हों या नए प्रकार की कोई टेक्नोलॉजी हो। भौतिक सुख सुविधाओं की तरफ भी आपका आकर्षण रहेगा, चाहे लग्जरी जीवन हो या अल्ट्रा लग्जरी जीवन हो। आगे चलकर ये शुक्र अभी तो नहीं, लेकिन अगर हम बात करें थर्टी सिक्स ईयर से, छत्तीसवें वर्ष से अगर बात करें, ये आपको ग्लैमर की स्थिति में पूरी तरह से ला देगा, चकाचौंध की स्थिति में लाएगा, आपका यश बढ़ेगा, मान प्रतिष्ठा बढ़ेगी और एक शानदार व्यक्तित्व को ये उभार कर आएगा।
अभी की अगर इसकी स्थिति देखें तो कहीं ना कहीं हल्का जाल बना हुआ है, मानी किसी चीज़ को लेके आप बहुत ज़्यादा सोच रही है, चिंता भी कर रही हैं, बहुत ज़्यादा मेहनत कर रही हैं, बहुत ज़्यादा परिश्रम कर रही है, तो भी कहीं ना कहीं हल्का अभाव की स्थिति दिखाई दे रही है। लाख प्रयास करने पर सारे साधन होने के बावजूद भी जो सुख की वास्तविक अनुभूति होनी चाहिए उसमें थोड़ी सी कमी नज़र आ रही है। अब अगर हम बात करें तो आपने लिखा है बृहस्पति। बृहस्पति आपका देवगुरु है और मैंने पहले ही बता दिया है, देवगुरु बृहस्पति को अगर हम देखें तो धार्मिक भावनाएँ बहुत अच्छी रहेंगी, ईश्वर में विश्वास बना रहेगा और अपने आराध्य के प्रति समर्पण की भावना भी ये रखेगी। यहाँ पे अगर हम देखें ये शनि की तरफ झुका हुआ है तो परिवार को लेके हल्की सी जो है चिंताएँ रह सकती हैं। और यहाँ पे अगर हम देखें तो एक रेखा यहाँ से आकर के और इस प्रकार से हृदय रेखा पे मिल रही है, बृहस्पति शनि की तरफ झुक रहा है। तो थोड़ा सा आपने दाम्पत्य जीवन का जो है ध्यान रखना है और जो दिव्य सूर्य क्रिया दूँगा इसमें इसका भी बहुत अच्छा उपाय दूँगा। एक ही क्रिया में तीन ग्रहों का उपाय आ जाएगा आपका, तो उसको जरूर करें तो आपको बहुत अच्छा लाभ होगा। साथ में अगर हम बात करें धार्मिक भावनाएँ जहाँ बहुत अच्छी रहेंगी, वहीं कहीं ना कहीं अगर आप देख रही होंगी ये अंगूठा उंगली थोड़ी सी बड़ी है तर्जनी उंगली से, तो इसका मतलब है विनम्र रहेंगी। जो झुका हुआ व्यक्ति रहता सब कुछ मिलते हुए भी सत्ता को संभालने और दूसरों को नियंत्रित करने में काफ़ी माहिर हो जाएँगी, कार्यकुशल होंगी, व्यवहारिक होंगी, स्वाभिमानी रहेंगी और बहुत ज़्यादा ऊँचे लक्ष्य रहेंगे आपके जीवन में। ये इस स्थिति को दिखा रहा है। अब आपने बुद्ध के बारे में पूछा है, इस उंगली के नीचे ये बुद्ध का पर्वत है, बुद्ध आपका बहुत अच्छा है, बुद्ध की उंगली भी इस तरह से झुक रही है, धन कमाने की ललक बहुत ज़्यादा रहेगी, लेकिन ये इसके पहले पूर्व तक नहीं पहुँच पा रही है। तो धन के प्रबंधन में, कागजों के रख रखाव में और अकाउंटेबिलिटी में, फाइलिंग में और कम्युनिकेशन स्किल्स में थोड़ी सी कमी भी रहेगी। इस कमी को दूर करने के लिए नेचुरल तरीके से यहाँ तक अगर नाखून बढ़ाएँ तो इसका प्रभाव आपके जीवन पर अच्छा रहेगा। एक बात तो है, बुद्ध की वजह से एक तो ये त्वचा का मालिक है तो शारीरिक सौंदर्य बहुत अच्छा रहेगा।
मानी दूसरे को आकर्षित करने वाला व्यक्तित्व रहेगा, बहुत सुंदर और खूबसूरत रहेंगी, वाणी भी आपकी बहुत अच्छी रहेगी। और कहीं ना कहीं अगर नाखून यहाँ तक बढ़ा दिया आपने तो कम्युनिकेशन स्किल्स भी बहुत अच्छी रहेंगी, जिसके कारण सफलता आपको बहुत अच्छी मिलेगी। आपका बुध अच्छा परिणाम देगा। चंद्रमा और शनि, अब चंद्रमा की स्थिति मैंने पहले ही बता दिया है। आपका चंद्रमा अभी कम से कम ढाई से साढ़े तीन या चार वर्षों तक यहाँ पे अच्छी स्थिति में नहीं है, इसको ठीक रखें। जहाँ तक शनि की बात करें, क्या परिणाम देगा अच्छा या बुरा, तो ये मिडिल फिंगर है आपकी। मिडिल फिंगर आपकी बहुत अच्छी है, तो इसका मतलब है माने कार्यशीलता बहुत अच्छी रहेगी, कभी भी आलस बहुत ज़्यादा नहीं आएगा, अपने लक्ष्य की ओर बढ़ते चले जाएंगे। लेकिन यहाँ पे अगर अभी देखें तो शनि का प्रभाव बहुत ज़्यादा उठा हुआ है, बेवजह की चिंताओं को देता हुआ दिखाई दे रहा है, या कोई ना कोई ऐसी वजहें आपकी ओर ये ला रहा है जो कहीं ना कहीं जो है चिंताओं को दे। गांधीर्य तो रहेगा, लेकिन सुबह उठने में आलस्य भी रह सकता है। ये यहाँ पे बहुत ज़्यादा जो है गैप में है। आपको लगेगा यार सब कुछ करते हुए भी कुछ हो नहीं रहा है, ठीक है ना, लगेगा अब होगा तब होगा, लेकिन फिर बाद में ऐसा लगेगा यार इतना सारा कुछ होते हुए भी कुछ हासिल नहीं हुआ है, ये जैसे किस्मत धोखा दे रही है। ये इस प्रकार की सिचुएशन ला रहा है और अभी ये कम से कम साढ़े सात वर्षों तक अपना प्रभाव रखेगा। तो इसके प्रभाव को शानदार स्थिति में रखने के लिए भगवान शिव की आराधना जरूर करें, आपको लाभ होगा। अब आपने लिखा है इनमें से अच्छे परिणाम देंगे, किन पर्वतों से शारीरिक और मानसिक प्रभाव खराब होगा, वो सारी चीजें मैंने बता दिया है। छह प्रश्न आपके हो गए हैं। अब आपने लिखा है राहु का ग्रस्त जीवन में क्या प्रभाव होगा, उससे मेरा स्वास्थ्य कैसा रहेगा। अब ये देखो, ये वाला जो भाग है आपका, ये है राहु का भाग। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो लगातार राहु की रेखाएं काट रही हैं और कहीं ना कहीं ये नेगेटिव ऊर्जा में भी परिवर्तन कर रही है। अब देखिएगा इसके कारण क्या हो रहा है, स्वास्थ्य पे आपका इसका नेगेटिव प्रभाव दिखाई दे रहा है, नेगेटिव प्रभाव है, ठीक है ना। और ये अभी कुछ समय तक बना रहेगा। खास बात है, आप वाद विवाद से बचे रहें। स्वास्थ्य में हल्की सी भी कोई प्रॉब्लम आती है तो डॉक्टरी सलाह लें, ठीक है ना। दूसरी बात है, आप ये अंगूठे के हिसाब से भी अगर हम देखें तो आप जल्दबाजी में अपना नुकसान कर सकते हैं। निर्णयों के कारण आपका नुकसान हो सकता है। बड़ा सोच समझकर आपको अपने जीवन काल में निर्णय लेना है। लगभग 36 वर्ष की आयु में कहीं ना कहीं आपके जीवन में पूरी तरह तरह से स्थिरता आने की संभावना है। फिर जीवन काल का बयालीसवां वर्ष आपके लिए बहुत शानदार चीजें लाएगा जो इसको रेगुलर रखेगा। फिर जीवन काल का छप्पनवां वर्ष भी आपके जीवन में बहुत शानदार समय लाएगा जो कहीं ना कहीं जो है आपको बुढ़ापे के लिए शानदार स्थिति पैदा करेगा। हाँ, शुरुआती दौर थोड़ा सा पीड़ादायी रहेगा, घर परिवार का भी सुख थोड़ा कम मिलेगा और ये स्थितियाँ बता रहा है, ठीक है ना। दूसरी बात है कि राहु का उपाय आपको अपने जीवन काल में करना पड़ेगा। अब आपने जो है और चीजें बताई हैं। आठवां प्रश्न आप लिखते हैं, हस्तरेखाओं के हिसाब से हमें किस तरह की प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करनी चाहिए जिससे सरकारी नौकरी में जा सकूं। आप क्या पूछना चाहते हैं ये समझ में नहीं आ रही है, आप खुद ही कंफ्यूज हैं। देखिएगा किन, अब आपका जो है यहाँ पे बृहस्पति यहाँ पे ठीक नहीं है और ये नहीं है, तो मैंने पहले ही बता दिया है कि सरकारी नौकरी की संभावना अभी नहीं दिखाई दे रही है, चाहे आप लाख प्रयास कर लें। अगर आपको वास्तव में सरकारी नौकरी की प्राप्ति चाहिए तो अपने तीन ग्रह आप विशेषकर जो है पुष्ट और सुंदर अवस्था में लाएँ, तब आप किसी एक या दो चीज की तैयारी करेंगे तो निश्चित तौर पे निकल जाएँगी। सबसे पहले आप अपने बृहस्पति को ठीक करें, अपने सूर्य को मजबूत करें और सबसे बड़ी बात है अपनी चंद्रमा को ठीक करें, तब जाके स्थिति स्पष्ट और क्लियर हो पाएगी। अच्छा, अब आप नौवां प्रश्न लिखते हैं, प्राइवेट नौकरी में क्या ऐसा कोई योग बन रहा है, अगर बन रहा है तो किस क्षेत्र में? यहाँ पे देखेंगे प्राइवेट क्षेत्र में आपको बहुत बड़ी सफलता तो नहीं कह सकते, लेकिन जो मीडियम सफलता है वो जो है शुक्र के कारण, आपके बुध के कारण, आपके और हल्के रूप में बृहस्पति इसमें अच्छा साथ दे रहा है, इसके कारण चीज़ें बेहतर रहेंगी। अगर आप जो है यहाँ पे जो है सेल्स और मार्केटिंग इस क्षेत्र में हो सकता है, अगर आप शिक्षा का क्षेत्र है, इंजीनियरिंग है, चिकित्सा है, मैनेजमेंट है, वाणिज्य है और कानून है, इन क्षेत्रों में जाना चाहती हैं तो इसके लिए बृहस्पति को मजबूत करें। अगर आप मार्केटिंग या सेल्स की नौकरी में जाना चाहते हैं तो आपका बुध बहुत अच्छा है, साथ दे रहा है। आप कपड़ों का व्यापार है या ब्यूटी इंडस्ट्री या सोना चांदी के व्यापार में जाना चाहते हैं, नौकरी इत्यादि में, तो आपका शुक्र बहुत अच्छा है। या लग्जरी चीज़ों के व्यापार की स्थिति में जाना चाहते हैं तो आपका जो है शुक्र बहुत अच्छा है, इस क्षेत्र में आपको सफलता मिलेगी। दसवां सवाल आप लिखते हैं, हमारे मणिबंध कैसे हैं, इनका जीवन में क्या प्रभाव होगा तथा उंगलियों में गैप है उसका प्रभाव कैसा रहेगा। देखिएगा, मणिबंध में आपकी दो लकीरें स्पष्ट है। इसका मतलब है कि खुद की मेहनत और खुद के परिश्रम से ही आपको अपने जीवन काल में बड़ी सफलता मिलेगी। अगर आप ये सोचेंगे कि किसी की मेहरबानी से, किसी के जो है सहयोग से मैं जीवन में बहुत बड़ी स्थिति को हासिल करूँ, तो ये नहीं होगा। शुरुआती दौर थोड़ा सा जो है संघर्ष की स्थिति में रहेगा, लेकिन इसी संघर्ष के बलबूते आप आने वाले समय में हर सुख को पाएंगे, हर सुख का भोग भी करेंगे। उंगलियों के बीच का गैप की अगर हम बात करें तो इनके बीच में गैप बन रहा है, ये जीवन काल के पैंतीसवें वर्ष तक। धन के मामले में तीन चीजों में से एक या दो चीज रखेगा। या तो धन के मामले में संघर्ष रहेगा पैंतीसवें वर्ष तक, या तो जो है खर्चीला स्वभाव बहुत ज़्यादा रहेगा, या धन के महत्व को समझ नहीं पाएंगे। इन तीन चीज़ों में से एक या दो चीज़ आपके जीवन में रहेगी। ये गैप बता रहा है कि जब जब आपकी कुंडली में शनि साढ़े साती में होंगे, ढैया में होंगे या बकरी अवस्था में होंगे, तब तब आपके जीवन पर इसका प्रभाव गहरा और लंबा पड़ेगा। अब कितना रहेगा ये डिपेंड करता है आपके कर्माज के ऊपर, ठीक है ना। ग्यारहवां सवाल आप लिख रहे हैं, मेरी माँ मेरी शादी को लेकर बहुत चिंतित रहती हैं कि मेरी मेरा गृहस्थ जीवन सुखी रहेगा कि नहीं। देखें, इसका कारण भी है। आप अगर अपनी हृदय रेखा को देखें तो मंगल से आके एक रेखा इसमें मिल रही है और बृहस्पति जो है शनि की तरफ झुकता हुआ दिखाई दे रहा है। तो अभी मंगल का और बृहस्पति का एक साथ नेगेटिव प्रभाव है, खास करके दाम्पत्य जीवन पर। तो इसके लिए सुंदर सा उपाय दे रहा हूं, जरूर करें तो चिंता दूर हो जाएगी। ये आपकी हथेली है। बारहवां सवाल आप लिखते हैं, हमारे कौन से पर्वत ऐसे हैं जो शिक्षा और नौकरी में सहायता प्रदान करेंगे। शिक्षा और नौकरी में सहायता प्रदान करने के लिए आपका बृहस्पति, आपका शनि, आपका सूर्य और आपका चंद्रमा है, और यही जो है कमजोर स्थिति में है, इनको ही आपको ठीक करना है, जिससे आपका शिक्षा और नौकरी का क्षेत्र एक बेहतरीन स्थिति में पहुंचे।
और हम किस देवी देवता की पूजा करें जिससे हमें सफलता मिलेगी। जिस प्रकार से यहाँ पे जो है आपकी हथेली में चिन्ह बन रहा है, आपकी जो आराध्य देव है वो भगवान शंकर हैं और आपकी जो अधिष्ठात्री देवी है वो माँ पार्वती हैं। जितनी ज़्यादा शरणागति जाएंगे जीवन में उतनी दिव्यता और उतनी ही भव्यता की प्राप्ति होगी। आपने तेरहवां सवाल पूछा है, हमारे जीवन में नेगेटिव ऊर्जा का प्रभाव है कि नहीं, अगर है तो क्या इसका उपाय? इसका उपाय मैं आप एक वनस्पति स्नान दे रहा हूं, जरूर करें, लाभ होगा। अब थोड़ा सा चलते हैं आपकी हथेली की रेखाओं के ऊपर, फिर हम वीडियो को विराम देते हैं। यहाँ पे देखेंगे तो ये रेखा आपकी इस तरह से जा रही है, इसमें एक चिन्ह बन रहा है। ये चिन्ह बता रहा है कि रहस्यमय विद्याओं की तरफ आपका आकर्षण रहेगा, इसकी नॉलेज भी बहुत अच्छी रहेगी। ये आपको थोड़ा भावुकता दे रहा है, लेकिन महत्वाकांक्षाएं देता हुआ दिखाई दे रहा है। आगे बढ़ने की बहुत अच्छी सोच है और इच्छा भी एक टॉप लेवल तक पहुंचने की है और इसके लिए एन के प्रकार जो भी आपसे हो सकता है आप करेंगे। यहाँ पे ये आपकी क्रिएटिविटी को दिखा रही है और जीवन में लंबी और हवाई यात्राओं को भी दिखाती हुई नजर आ रही है। परिवार के प्रति आगे चलकर बहुत ज़्यादा समर्पण की स्थिति रहेगी, बहुत केयरफुल व्यक्तित्व रहेगा। एक से ज़्यादा क्षेत्रों से आपको अपने जीवन काल में बड़ी सफलता मिलेगी। छत्तीसवां वर्ष, बयालीसवां वर्ष और छप्पनवां वर्ष धन और करियर को लेकर बहुत सारी संभावनाओं को जन्म दे रहा है। देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है। उपाय में विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से दे रहा हूं, करने की कोशिश करें, बहुत अच्छा लाभ आपको मिलेगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।